हलो मेरे देश के नए इंजीनियर्स जो की भावी इंजीनियर्स हैं होने वाले इंजीनियर्स जिनके सारे हमारा देश चलना है तो आईए सुरू करते हैं कम्प्यूटर साइंस थर्ड सेमिस्टर का जो एक सब्जेक्ट है जिसको हम बोलते हैं इंटरनेट अंड बैप टेक्नोलोजी इसका सलेवस हम लोग आज डिसकस करने वाले हैं उसके बाद इसकी क्लासे आपको कंटीनियू प्रोवाइड की जाएंगी ठीक है तो चलिए अभी समझते हैं सलेवस में है क्या तो सबसे पहले जो हमें चीज पढ़नी है पहला जो यूनिट है उसमें हम लोग को पढ़ना है क्या सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है सबसे पहले वेब डेवलप्मेंट इंट्रोडक्शन जिसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या इंटरनेट क्य क्या होता है, www,bowser क्या होता है, search engine क्या होता है, जैसे कि आपका हो जाएगा Google Chrome बगयरा ढएब इसके बाद client server model URL क्या होता है ढएब website क्या होता है website कितने प्रकार क्यों होती है static or dynamic or responsive website होती है उसके बाद IT law क्या है cyber crime जो होता है साइबर security क्या क्या cyber security क्यों आवश्यक है ठीक है तो ये आपका हो गया पहला chapter यहां से हम लोग को कम से कम दोन question देखने को मिल सकते हैं एक आपका यहां से short note आ सकता है दो number में और एक 5 number का question आ सकता है IT law ठीक है ये सारी चीज़ें आपन लोग आगे की class में discuss करेंगे तो हमको पहले chapter में ये सब जो हमारा chapter है वो है HTML most important chapter है ठीक है most chapter है पूरी book का सबसे ज़्यादा आने वाला chapter कौन सा है most chapter है कौन सा HTML तो सबसे पहले हमें सीखना है HTML language है क्या HTML language का basic structure क्या होता है इसका syntax क्या होता है HTML tag क्या होते है इसके attribute क्या होते है HTML tag के attribute क्या है basic tag body tag head tag title tag इसका क्या आवश्यक होता है इनका क्या काम होता है उसके बाद हमें सीखना है page formatting मतलब HTML program को बनाना जिसमें हम सीखेंगे एक नया program कैसे एक नया paragraph कैसे शुरू किया जाता है HTML page में line blank element हम कैसे add करते हैं उसका क्या attribute होता है inserting a blank space दो number के बीच में space डालना है तो हम कैसे डालेंगे इसके बाद background को अगर हमें change करना है अपनी picture के अपनी website के background में अगर हमें change करना है तो हम कैसे कर सकते है HTML language ये कैसी language होती है जिसका अपयोग website बगेरा बनाने में किया जाता है HTML का full form होता है hypertext markup language ठीक है तो उसी से सार link कैसे बनता है image को as a link कैसे बना सकते है ठीक है इसके बाद हम इसमें सीखना है हमें किया table कैसे बनाई जाती है और form कैसे बनाया जाता है और HTML में frame क्या होते हैं और इनको कैसे बनाया जाता है तो इतनी सारी चीजा हम लोगों को यहां से सीखनी है यहां से आपके 5 number के कम से क तीन question देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, तो ये chapter आपका सबसे ज़्यादा important है, जब आप पढ़ोगे तो उसमें हम आपको most question बताते जाएंगे, कि ये question prepare कर लो, ये question exam में आ सकता है, अगला जो chapter हमारा है, वो है cascading style seat, जिसको short form में बोलते हैं, CSS, तो CSS में हमें सीखना है क्या, CSS selector, most topic है, इसका CSS selector कितने type के होते हैं, और CSS का implementation कितने type से होता है, ठीक है, तो ये यहाँ से most question है, उसके बाद हम लोग को क्या सीखना है, box model CSS का, और CSS की कुछ important property, यहाँ से आपको 5 नंबर के 5 नंबर के 2 question देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, इसके बाद जो हमारा अगला chapter है वो है, जाबा स्क्रिप्ट, ठीक है, जाबा स्क्रिप्ट का use भी हमारा किसम होता है, website बनाने में होता है, इसमें हम लोग को सीख रहा है, क्या, जाबा स्क्रिप्ट के variable और data type क्या होते हैं, जाबा स्क्रिप्ट में operator कौन कौन से होते हैं, इसके बाद, if else statement, for loop, while loop, do while loop, य यह सारी चीजें, function को declare करना, function को कैसे call किया जाता है, जाबा स्क्रिप्ट का use, जाबा स्क्रिप्ट को HTML में हम कैसे insert करते हैं, और HTML के कुछ element, यह सारी चीजें हम लोग को इसमें पढ़नी है, अगला जो हमारा topic है, वो है jQuery, तो jQuery से आपको केवल हो केवल क्या पढ़ना है इसमें पढ़ने हैं हमें jQuery के element, बाकी और सारी चीज़ां भी discuss करेंगे, लेकिन इसमें जो हमारा jQuery के element है, यह most topic है, और बाकी फिर हमें इस सारी चीज़ां सीखना है, कि jQuery को back page में कैसे add किया जाता है, jQuery में method क्या होती है, और jQuery के क्या-क्या effect होते हैं, उन सारे effect को हमें क्या करना है, शीखना है, अगला जो chapter है हमारा, वो है बेटा bootstrap, most chapter है, नया add हुआ है bootstrap, फिक है, इसमें हम लोग को क्या-क्या सीखना है, bootstrap का यूच करके, color को कैसे manage किया जाता है, मेनेज किया जाता है, drop down menu कैसे लगाया जाता है, navigation कैसे लगाया जाता है, टीक है, jumble Tr on क्या होता है alert method क्या होते है form कैसे बनाया जाता है यह सारी चीजें हम bootstrap के अंतर सीखेंगे इसके बाद हमारा अगला जो chapter है वो है XML और JSON ठीक है Java script object notation JSON और XML इसमें हम लोग को सीखना है XML क्या होता है XML के element क्या होते है और RSS speed JSON क्या है इसको हम कैसे use करते हैं और XML schema क्या होता है यह इतने चीजें हम लोग को इस chapter में पढ़नी है और यह हुग आपका web technology तो HTML language आपको आनी बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप 5th semester में जाएंगे तो वहाँ पे आपको PHP language भी सीखने को मिलेगी जिसमें पूरा का पूरा आप website बनाना सीखेंगे और उसके लिए आपको HTML basic language है इसको सीखना बहुत जरूरी है तो इन classes को HTML की सभी classes को बेटा ध्यान से पढ़ना और अच्छे से समझना ठीक है तो मिलते हैं अपन HTML की classes में तब तक वीडियो कैसी लगी comment में जरूरी बताएं और वीडियो को like करना ना भूलैं चैनल को जरूर सेर और सबसक्राइब करें वीडियो को सेर करें चैनल सब्सक्राइब करें और जिसने हमारा टेली ग्राम चैनल जोईन नहीं किया है वो हमारे टेली ग्राम चैनल को जरूर जोईन करने मिलते हैं राधे राधे असलाव आलेकुम सस्रीय अकाल जैहिंद जैभारत